जहिन सातियों देखिए आज हम बात करेंगे रीट पातरता कब तक होगी और जो नई बरती है 2023 यानि कि 33 रेनी सिक्षक बरती क्या वो आप आएगी या फिर कब तक आएगी चलिए सुरू करते हैं कितने पत रहेंगे नोट्यूकेशन यानि कि विक्यप्ति आपको कब तक दे जब चुनाओ हो जाएंगे तो उसके बाद में चांसेज है कि दिसंबर के अंदर देखने को मिल जाए अगर किसी कारण से सरकार यहां पे लेट करती है तो आपको लगबग अपरेल तक अधिक्तम अपरेल तक आपको ये रीट पातरता की जो विक्यप्ति है वो देखने को मिल जाएगी लेकिन चांसेज है कि दिसंबर के अंदर ही आपको पातरता प्रिक्षा की जो विक्यप्ति है वो देखने को मिलेगी अगर हम बात करें इसका जो एक्जाम है वो कब तक होगा और जो नई भरती है तीर्टियस रेनी से चर्ट परती वो कब तक आएगी कितने पदों पर आएगी और साथ में ही पातरता का जो सलेवस है वो क्या रहने वाला है देखेगा अगर हम बात करें अगर दिसंबर के अंदर ये जो नोटिकेशन है पातरता का वो आ जाता है तो आपका जो एक्जाम है फरवरी या फिर मार्च में यान कि दूसरे या तीसरे मह तक आता है तीसरे चोथे महिने तक आता है तो यह जो आपका पातरता का एक्जाम है यह आपका एक्जाम चला जाएगा जून जुलाई तक यानि कि छटे से साथवे महिने के अंदर आपका पातरता का एक्जाम होगा किसी कारण से लेट होती है क्योंकि यहां पे बोर्ड ने आपका एक्जाम करवाने की कोशिस करेंगे तो चांसेज है कि दिसंबर के अंदर नोट के असन आपको देखने को मिल जाए और मार्च फरवरी मार्च के अंदर आपका जो एक्जाम है वो कंडक्ट हो जाए पातर तका अब देखिए अगर हम बात करें कितने पदों पर नई बढ़ mesra में खीटे श्रेने चीक बढ़ती कितने 1000 पदों र आ एक लगबग में बेंगे लगबग यह जो पड़ती करिया वो कुर्ण ना होने के कारण नई बड़ती, यहां पे नहीं निकाली जासकी, लग बग यहां पे 20,000 पदों पर खाका त्यार करके छोड़ा गया था, कि अब जो नई बड़ती है, वो 20,000 पदों पर हम निकालेंगे, लेकिन अब सरकार अगर बदलती है या फिर जब नई सरकार बनती है, तो वह यहाँ पर पदों के अंदर वर्दी करेगी लगबग, हम कहें, लगबग 30,000 पदों पर आपको यह बढ़ती आप देखने को मिलेगी ठीक है? 35-30,000 पदों पर आपको बढ़ती देखने को मिलेगी अगर आपकी पताता फरवरी मार्च केंदर हो जाती है तो आपका ये एक्जाम है वो लगबग अगर हम कहें लगबग अक्टूबर के अंदर आपका ये एक्जाम हो जाएगा यानि कि अक्टूबर के अंदर ये आपका एक्जाम हो जाएगा और आपकी जो ये विग्यप्ति है मई के अंदर आपको ये विग्यप्ति है वो देखने को मिल सकती है यानि 33 स्रेणी सिक्षक बर्ति की जो विग्यप्ति है वो मई के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी मई महीने में आपको विग्यप्ति देखने को मिल जाएगी और अगर हम बात करें एक्जाम की तो एक्जाम जो हो वो TTS रहने से चक्षकवर्थी का यहाँ पे आपको अक्टूबर के अंदर देखने को मिल जाएगा ठीक है यह जो एक्जाम है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा लगबग 25 से 30 हजार पदों पर यह परती होने वाली है अगर हम बात करें पातरता का जो सलेवस है वो क्या रहने वाला है देखिए लेवल वन की बात करें तो लेवल वन में 30 परसंद मनो विज्ञान के आएंगे और भासा फर्स्ट और सेकिंड के 30-30 परसंद आएंगे इसके बाद में अगर हम बात करें लेवल वन में गनित और गनित की सिक्षन विदियों के 30 परसंद पूछे जाएंगे जिसके अंदर सब्जेक्ट आपका होगा चाहे आप लेवल वन में किसी भी सब्जेक्ट से हो जैसे मेज साइंस के अंदर दो सब्जेक्ट होते हैं ऐसा स्वालों का एक सब्जेक्ट होता है हिंदी इंगलीज इन सभी का एक एक सब्जेक्ट होता है तो इनके लिए सब्जेक्ट के साथ में सिक्षन विदियां आएगी 60 परसंद की ठीक है तो यहां पर यह जो data है वो 500% यहां पर पूछे जाएंगे 500% नंबर के negative marking यहां पर नहीं होती है पातरता के अंदर यहां पर passing marks general category के लिए 60% यानि 500% में से 90% लेकर आने ज़रूरी है बाकी category wide जूट होती है ठीक है तो आप सभी को पता चल गया होगा जो आपकी पातरता है पातरता का एजाम आपको लगबग हम कहें फरूरी के अंदर देखने को मिल सकता है फरूरी या फिर मार्च के दर अगर विए किप्ती थोड़ी late होती है नई सरकार के आने के कारण तो ये आपका जो एक्जाम है वो जल्ल ही आपको देखने को मिल जाएगा और जैसे ही पातरता होती है पातरता होने के जस्ट एक से डेड़ महीने के अंदर आपको जो नई TTS रेनी सिक शिक बढ़ती है उसका notification भी देखने को मिल जाएगा और जहां तक chances है आपका जो एक्ज कोनेट करके जरूद देखा धन्यवाद जहिन जबर